सेवा नियमों में संशोधन कर वाइस प्रिंसिपल के आधे पदों पर सीधी भर्ती के प्रावधान लागू किए जाएं। शिक्षक संघ ने सरकार को भेजा सात सूत्रीय मांग पत्र। धौलपुर राजस्थान शिक्षक एवं पंचायती राज कर्मचारी संघ के पदाधिकारियों ने प्रदेश महामंत्री राजेश शर्मा के नेतृत्व में शिक्षक संवर्ग की लंबित सात सूत्रीय मांगों को लेकर डीएम के माध्यम से मुख्यमंत्री एवं शिक्षा मंत्री को ज्ञापन भेजकर राज्य के शिक्षक कर्मचारियों को आठ, सोलह, चौबीस व बत्तीस वर्षीय सेवा पर पदोन्नति पद का चयनित वेतनमान दिए जाने तथा तृतीय श्रेणी शिक्षकों के स्थानांतरण शुरू किए जाने की मांग की है। संगठन के जिला अध्यक्ष हरि सिंह गुर्जर के मुताबिक मुख्यमंत्री एवं शिक्षा मंत्री को प्रेषित ज्ञापन में लिखा है कि शिक्षा विभाग की ओर से उच्च माध्यमिक स्कूलों के नवसृजित वाइस प्रिंसिपल पदों को शत प्रतिशत पदोन्नति से भरने का एक पक्षीय फैसला लेकर हजारों तृतीय श्रेणी, द्वितीय श्रेणी शिक्षकों के हितों के साथ कुठाराघात कर उनके आगे बढ़ने के अवसर समाप्त करके बड़ा नुकसान किया जा रहा है। संघ के पदाधिकारियों का कहना है कि तत्कालीन शिक्षा मंत्री ने एक संवर्ग विशेष को फायदा पहुंचाने के लिए सेवा नियमों में संशोधन कराकर उप प्रधानाचार्य के पदों को शत प्रतिशत पदोन्नति से भरने का गलत फैसला लागू करवा दिया। संघ ने सरकार से सभी को आगे बढ़ने के समान अवसर मिले, इसके लिए वाइस प्रिंसिपल के आगे पदों को सीधी भर्ती से तथा आधे पदों को पदोन्नति से भरे जाने के प्रावधान लागू कराए जाने की मांग रखी है। ऐसे में शिक्षक संवर्ग के सबसे बड़े कैडर में सरकार के दोहरे रवैये को लेकर बेहद आक्रोश पनप रहा है। संघ ने सरकार से जल्द पारदर्शी स्थानांतरण नीति लागू कर प्रतिबंधित टीएसपी जिलों सहित सभी तृतीय श्रेणी शिक्षक संवर्ग के स्थानांतरण शुरू करवाए जाने का आग्रह किया है।
आज हम सरकार को सात सूत्री मांग पत्र प्रेषित कर उनसे आग्रह कर रहे हैं कि तृतीय श्रेणी शिक्षकों के साथ साढ़े चार साल में सरकार की ओर से छलावा किया गया है। ट्रांसफर पॉलिसी लागू करने के नाम पर उनके एक भी बार ट्रांसफर नहीं किए गए हैं। एक पारदर्शी नीति लागू कर तृतीय श्रेणी शिक्षक संवर्ग के तबादले किए जाएं। इसके अलावा पूर्व शिक्षा मंत्री जी ने एक संवर्ग विशेष को फायदा पहुंचाने के लिए वाइस प्रिंसिपल के पदों पर सौ प्रतिशत सीधी भर्ती के प्रावधान लागू कर तृतीय श्रेणी एवं द्वितीय श्रेणी के लाखों शिक्षकों के हितों के साथ कुठाराघात किया। हम सरकार से मांग करते हैं कि वाइस प्रिंसिपल के सेवा नियमों में संशोधन कर आधे पदों पर सीधी भर्ती और आधे पदों पर पदोन्नति के माध्यम से भरे जाने का प्रावधान लागू करें, जिससे युवा शिक्षकों को आगे बढ़ने के अवसर मिले। इसके अलावा बजट में सरकार की ओर से सभी का ध्यान रखा गया है, लेकिन शिक्षक कर्मचारियों की अनदेखी की गई है। हम मुख्यमंत्री जी से मांग करते हैं कि शिक्षक राज्य कर्मचारियों को आठ, सोलह, चौबीस, बत्तीस वर्षीय सेवा पर चयनित वेतनमान का लाभ दिया जाए एवं दो वर्षों से रुकी हुई डीपीसी जल्द की जाए।
राइट टू हेल्थ बिल पारित किए जाने के बाद प्रदेश भर के निजी और सरकारी डॉक्टरों में भारी आक्रोश देखा जा रहा है। डॉक्टर हड़ताल कर लगातार सरकार के खिलाफ नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। डॉक्टरों और सरकार की वार्ता सफल नहीं होने से डॉक्टर और सरकार आमने सामने है, जिसका खामियाजा जनता को भुगतना पड़ रहा है। डॉक्टरों की हड़ताल और कार्य बहिष्कार का असर धौलपुर जिले के सबसे बड़े अस्पताल मंगल सिंह राजकीय चिकित्सालय में भी बना हुआ है। बुधवार को पीएमओ ऑफिस के सामने सरकारी चिकित्सकों ने चिकित्सा मंत्री एवं सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर प्रदर्शन किया। चिकित्सा व्यवस्था बदहाल होने की वजह से जिला अस्पताल के अधिकांश वार्ड खाली पड़े हैं। मजबूरी और लाचारी में मरीज मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश उपचार लेने के लिए पलायन कर रहे हैं। मरीजों ने बताया कि मजबूरी एवं लाचारी में उपचार कराने के लिए मध्य प्रदेश के नजदीकी मुरैना, ग्वालियर एवं उत्तर प्रदेश के आगरा, मथुरा, अलीगढ़, हाथरस तक उपचार लेने के लिए जाना पड़ रहा है। उधर चिकित्सक लगातार हड़ताल एवं कार्य बहिष्कार कर सरकार पर राइट टू हेल्थ बिल को काला कानून बताते हुए वापस लेने की मांग कर रहे हैं। जिला अस्पताल में प्रमुख चिकित्सा अधिकारी ने राज्य सरकार के आदेश पर आयुर्वेदिक चिकित्सकों को ओपीडी में बिठाया है, लेकिन अधिकांश मरीज आयुर्वेदिक चिकित्सकों को बिना दिखाए वापस लौट गए। चिकित्सक और सरकार की हठधर्मता आमजन के साथ गरीब मजदूर, किसान, व्यापारी सभी के स्वास्थ्य पर भारी पड़ रही है। मरीजों को मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश पलायन शुरू। जिला अस्पताल के चिकित्सकों का कार्य बहिष्कार, प्राइवेट चिकित्सकों की हड़ताल की वजह से जिले में अधिकांश मरीज उपचार कराने के लिए मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश पलायन कर रहे हैं। मरीजों का कहना है कि चिकित्सक हड़ताल कर रहे हैं, ऐसे में सरकारी अस्पताल में उपचार होना संभव है। शहर निवासी एक तीमारदार ने बताया कि उसके भतीजे के फ्रैक्चर हुआ है, पाँच दिन से जिला अस्पताल के चक्कर लगा रहा है, लेकिन अभी तक इलाज की व्यवस्था नहीं हो सकी। शॉर्ट सर्किट से मकान में लगी आग, लाखों रुपए का सामान जलकर हुआ खाक। सरमथुरा उपखंड में बिरजा गांव की है घटना। सरमथुरा उपखंड के धोंद ग्राम पंचायत के बिरजा गांव में बुधवार दोपहर एक छप्परपोश मकान में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई। आग लगते ही मकान में रखा सामान धू धू कर जलने लगा। आगजनी की घटना के दौरान पूरा परिवार खेतों पर फसल काटने गया हुआ था। ग्रामीणों के मकान में आग लगने की सूचना मिलते ही बड़ी संख्या में ग्रामीण पहुंचकर घटनास्थल पर पहुंचे और मकान मालिक को आग लगने की सूचना दी एवं कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया, लेकिन जब तक मकान में रखा हुआ लाखों रुपए का सामान जलकर राख हो गया। पीड़ित रामभजन गुर्जर ने बताया कि आगजनी की घटना में मकान में रखे अनाज, कपड़ा, घी, तेल, बर्तन एवं अन्य लाखों रुपए का गृहस्थी का सामान जलकर राख हो गया। जानकारी के अनुसार पीड़ित परिवार की आर्थिक स्थिति बहुत ही दयनीय है। आगजनी की घटना के बाद पीड़ित परिवार के सामने रोजी रोटी का संकट आ खड़ा हुआ है एवं पीड़ित परिवार ने सरकार से सहायता राशि दिलाए जाने की मांग की है। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट।
मेरी गिरसती चले गई साहब। लाखों ने कोई साहब माल चले गो यहाँ में खाट पीड़ी सब गिरसती है। नाज को को सब जई मोर हेतु हूँ तो। बहुत नुकसान है वो साहब।
छाने भर गई सा। पूरी गसती चले गई यहाँ में। सरसों के कट्टा है कछु गेहूँ की ऐसा। लाखों रुपया का सामान हो यहाँ में गिरसती पूरी खत्म है गई। खाने के लिए कुछ नहीं है। और संजा को कछु ना आने खाए को।
धौलपुर जिले के कद्दावर नेता समाज सेवी सोवरन सिंह सिकरवार गरीब असहाय जरूरतमंद लोगों की आए दिन मदद करते रहते हैं एवं बेजुबान पशु पक्षियों तथा जानवरों के लिए दाना पानी चारा और बंदरों को केले चना प्रतिदिन खिलाकर सेवा करते हैं। अभी हाल ही में भीषण गर्मी को देखते हुए सोवरन सिंह सिकरवार ने अपने कार्यकर्ताओं को साथ लेकर पक्षियों के लिए धार्मिक एवं सार्वजनिक स्थानों पर जाकर जगह जगह परिंडे बांधे। उन्हीं जगहों पर समाज सेवी सोवरन सिंह रोजाना बंदरों को केले चना खिलाने जाते थे। तो पक्षियों के लिए परिंडे बांधते समय सिकरवार को देखते ही बंदरों की टोली एक एक से आकर समाजसेवी सोवरन सिंह की छाती से लिपट गए और कुछ बंदर गोदी में बैठ गए। अखिल भारतीय युवा गुर्जर महासभा के जिला अध्यक्ष संजय कंसाना ने बताया कि समाज सेवी सोवरन सिंह सिकरवार सर्व समाज को साथ लेकर चलने वाले, गरीबों की मदद करने एवं युवाओं के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने वाले नेता हैं। एबीवीपी भसेड़ी ने जिला कलेक्टर के नाम दिया ज्ञापन। आज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद भसेड़ी के द्वारा उपखंड कार्यालय पर जिला कलेक्टर के नाम ज्ञापन सौंपा। जिला संयोजक नितिन कुशवाहा ने बताया कि राजकीय महाविद्यालय राजाखेड़ा के छात्र संघ अध्यक्ष सपना ठाकुर एवं एबीवीपी के पदाधिकारियों के द्वारा 11 सूत्रीय मांग को लेकर के स्थानीय विधायक रोहित बोहरा जी के कार्यकर्ता ज्ञापन देने के लिए कॉलेज गए, लेकिन उसी दौरान एनएसयूआई के गुंडों एवं असामाजिक तत्वों के द्वारा पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष राजन ठाकुर एवं सुमेर सिंह व प्रांत सह मंत्री अनिरुद्ध कुलश्रेष्ठ के ऊपर जानलेवा हमला किया गया। उसके बाद विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं ने इसकी जानकारी स्थानीय थाना अधिकारी को दी और वहां अपनी शिकायत पत्र दर्ज कराया। इस अवसर पर नितिन कुशवाहा, मोनू परिहार, पलवेंद्र, राजेश कुशवाहा, हरिशंकर शर्मा, नाहर सिंह, शिवशंकर, सचिन, आकाश गोयल मौजूद थे। हर्षोल्लास एवं भव्य शोभा यात्रा के साथ मनेगी रामनवमी का पर्व। कल दिनांक 30 मार्च 2023 गुरुवार को श्री गंगाबाई की बगीची पर रामनवमी का पर्व बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाएगा, जिसमें फूल बंगला की झांकी एवं भव्य शोभा यात्रा के साथ झांकियों का श्रृंगार किया जाएगा एवं शाम को दीपदान के साथ महाआरती का आयोजन किया जाएगा। यह जानकारी गंगाबाई बगीची के महंत हनुमान दास जी महाराज ने दी। हनुमान दास जी ने सभी भक्तों से अधिक से अधिक संख्या में रामनवमी के पर्व में सम्मिलित होने का आग्रह किया एवं शाम को भंडारे प्रसादी का आयोजन किया जाएगा। वहीं रामनवमी पर्व की झांकियां माधवानंद की बगीची से प्रारंभ होकर शहर के मुख्य मुख्य मार्गों से होते हुए श्री राम मंदिर गडरपुरा धौलपुर में समापन होगा। रामनवमी शोभा यात्रा में हजारों की संख्या में श्रद्धालु भाग लेंगे। इस मौके पर जितेंद्र शर्मा, नागा महाराज, जयराम दास, नागा शंकर दास, नागा सियाराम दास, नागा ओमकार दास एवं मोंटी भाई आदि लोग मौजूद रहे। पुराना शहर से संवाददाता सुखदेव काकोलिया की रिपोर्ट।
बच्चे बच्चियों को आनंददायी वातावरण देने के लिए शिक्षकों ने ली निपुण प्रतिज्ञा। वर्ष 2027 तक तीसरी कक्षा के अंत तक बच्चों में पढ़ने, लिखने और अंक गणित सीखने की क्षमता विकसित करने हेतु शिक्षा मंत्रालय द्वारा चलाए जा रहे निपुण भारत मिशन के अंतर्गत विपरपुर परिक्षेत्र के शिक्षकों ने निपुण प्रतिज्ञा की शपथ ली। ज्ञात हो कि इस योजना का क्रियान्वयन स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग द्वारा किया जा रहा है। इस अवसर पर शिक्षकों ने स्कूल को आनंदपूर्ण और अनुभव द्वारा सीखने के लिए आनंददायी स्थान बनाने तथा प्रत्येक बच्चे को सरस और सार्थक शिक्षा देने की शपथ लेते हुए बच्चों को अपनी भाषा बोलने, सवाल पूछने और खुलकर खेलने की बात कही। प्रधानाचार्य रमाकांत शर्मा ने प्रत्येक शिक्षक से इस अभियान के अंतर्गत आधारभूत साक्षरता और संख्या ज्ञान के लिए अभी से प्रयास करने को कहा। इस अवसर पर पीईईओ परिक्षेत्र के शिक्षकों सहित समस्त विद्यालय स्टाफ ने इस मिशन के अंतर्गत पूर्ण मनोयोग से कार्य करने की प्रतिज्ञा की। लक्ष्य का प्रतिभा सम्मान समारोह एवं वार्षिक अधिवेशन 23 अप्रैल को होगा आयोजित। 10 अप्रैल तक जमा करानी होगी अंक तालिका। धौलपुर लोधी क्षत्रिय एम्प्लॉयज एसोसिएशन लक्ष्य धौलपुर का 26वां वार्षिक अधिवेशन एवं प्रतिभा सम्मान समारोह कार्यक्रम दिनांक 23 अप्रैल 2023 रविवार को प्रातः 9 बजे से महारानी अवंतीबाई लोधी छात्रावास राजाखेड़ा बाई रोड धौलपुर में आयोजित किया जाएगा। लक्ष्य के जिलाध्यक्ष ओम प्रकाश लोधा ने बताया कि कक्षा दसवीं, बारहवीं, बीए, एमए में जिन छात्र छात्राओं की वर्ष 2022 में पिचहत्तर प्रतिशत या अधिक तथा प्रशैक्षिक योग्यता की 80 प्रतिशत या इससे अधिक की अंक तालिका है, वे अपने प्रमाण पत्रों की एक एक छाया प्रति अपने स्वयं के पते एवं मोबाइल नंबर सहित लिखकर ओम प्रकाश लोधा व्याख्याता मोबाइल नंबर आठ पाँच शून्य पाँच शून्य एक तीन शून्य पाँच तीन के पास एवं महारानी अवंतीबाई लोधी छात्रावास में दिनांक 10 अप्रैल 2023 तक ही जमा करा सकते हैं। इसके पश्चात स्वीकार मान्य नहीं की जाएगी। आंगई में प्रशासन ने सरकारी जमीन से ध्वस्त किया अस्थायी अतिक्रमण। सरमथुरा की ग्राम पंचायत आंगई में उपखंड प्रशासन ने सरकारी जमीन पर लोगों के द्वारा कर रखे अस्थायी अतिक्रमण को ध्वस्त कर सरकारी जमीन को अतिक्रमण मुक्त करवाया। वहीं इस संदर्भ में तहसीलदार उत्तम चंद बंसल ने बताया कि आंगई में आंगनबाड़ी केंद्र सहित सरकारी जमीन पर स्थानीय कुछ लोगों ने अस्थायी रूप से अतिक्रमण कर रखा था, जिसे बुधवार को उपखंड प्रशासन ने पीला पंजा चलवाकर ध्वस्त कर दिया और अतिक्रमण करने वालों को भविष्य में किसी भी तरीके से अतिक्रमण न करने की नसीहत दी। इस दौरान मौके पर तहसीलदार उत्तम चंद, आंगई सरपंच, थाना प्रभारी देवेंद्र कुमार शर्मा, विकास अधिकारी सहित अन्य अधिकारी एवं पुलिस जाब्ता मौजूद रहे। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट।
सरानी खेरा क्षेत्र में प्राचीन पापड़ी वाली माता के मंदिर पर आज से मेला शुरू हो गया है। यह करीब दो दिन बढ़ता है। माता का मंदिर काफी प्राचीन और दूर दूर से लोग यहां आते हैं, अपनी मनोकामना लेकर आते हैं। लोगों द्वारा जगह जगह भंडारे हो रहे हैं। मेले में कल ज्यादा भीड़ रहेगी। उत्तम सिंह कुशवाहा की रिपोर्ट।
सरानी खेड़ा की पापड़ी वाली माता का मेला चैत की आठ है और नवे और सात है, तीन दिन भरता है। ये बताते हैं कि पांच पांडवा के ज़माने का है, करीबन पाँच हज़ार साल पुराना मंदिर है। तभी से पूजा होती है और सभी लोगों की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। पापड़ी वाली माता के मंदिर से जाना जाता है। दूर दूर से दुकानदार भी आते हैं और दूर दूर से दर्शन भी करने आते हैं। सभी लोगों की मनोकामना पूर्ति होती है। उत्तम सिंह कुशवाहा, सरानी खेड़ा।
मंदिर का पापड़ी वाली मंदिर का पुजारी हूँ और ये 500 साल पुराना वो है मंदिर। यहाँ कौरव पांडवों का वो था सराय थी यहाँ पे और यहाँ पे कौरव पांडव यहाँ पर रुके थे। और यहाँ मेला चैत में लगता है, शुक्ल पक्ष में, अष्टमी नवमी के दिन।
अच्छा पंडित जी, मेला कब लगता है? कहाँ कहाँ के लोग आते हैं?
सब आते हैं, राजस्थान के, एमपी के, यूपी के, सब जगह के वो आते हैं, दर्शनार्थी आते हैं यहाँ पर।
आपका नाम क्या है पंडित जी?
मेरा नाम नंद कुमार शर्मा है, मैं यहाँ का।
जगह जगह लगे भंडारे, गूंज रहे माता रानी के जयकारे। सरमथुरा चैत्र शुक्ल नवरात्र में इन दिनों लाखों की संख्या में भक्त माता रानी के दर्शनों के लिए जा रहे हैं और माता के दर्शनों को जाने वाले भक्तों के लिए रास्ते में कोई भी परेशानी ना हो, इसके लिए देखते हुए लोगों के द्वारा जगह जगह पर भंडारे, प्याऊ आदि लगाए गए हैं, जिनमें भक्तों के द्वारा सुबह शाम माता रानी की पूजा अर्चना की जा रही है और दर्शनों के लिए जाने वाले यात्रियों के लिए पूड़ी, सब्जी, हलवा, चना, फल, चाय, दवाई, पेयजल आदि की व्यवस्था की जा रही है। वहीं रात्रि के समय जागरण आदि भी किए जा रहे हैं, जिनमें भक्तों को माता रानी के भजनों की धुनों पर नृत्य करते हुए देखा जा रहा है, जिससे कस्बे सहित आसपास का माहौल भक्ति में बना हुआ है। वहीं यात्रियों की सुरक्षा को देखते हुए पूरे जिले भर में विभिन्न पुलिस पार्टियों के द्वारा लगातार गश्त की जा रही है, जिससे गुजरने वाले यात्रियों के साथ कोई भी घटना घटित ना हो। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट। गांव मांगरोल में माता रानी मंगला देवी का भव्य मेला दुर्गाष्टमी के अवसर पर लगाया गया। इस मंदिर के निर्माण से ही गांव मांगरोल का नाम पड़ा था। यह मंदिर लगभग 800 से 900 साल पुराना है। इस मेले के पास के गांव से हजारों की संख्या में श्रद्धालुओं ने दर्शन करते हुए मेले में सजी दुकानों का लुत्फ उठाया। अन्य श्रद्धालुओं के साथ में बजरंग दल जिला संयोजक मनोज सोनी, देवेंद्र शर्मा, रविंद्र शर्मा, रोहित राठौर, सत्येंद्र राठौर, कुलदीप शर्मा, मोनू शर्मा, शिवराम कुशवाहा, पवन शर्मा, संतोष बघेल, महेंद्र सिंह, प्रमोद राजपूत, योगेश शर्मा, सरवन कुशवाहा, सुंदर दिवाकर आदि गांव के नागरिकों के द्वारा मेले की व्यवस्था को संभाला गया। पेयजल आपूर्ति रहेगी दो दिन बाधित। सरमथुरा उपखंड सहित आंगई में जलदाय विभाग के द्वारा लीकेज पाइपलाइनों के मरम्मत कार्य के चलते पेयजल आपूर्ति दो दिन ठप रहेगी। वहीं इस संदर्भ में जलदाय विभाग ने जेईएन राधेश्याम मीना ने बताया कि सुनकई गांव के पास रेलवे क्रॉसिंग पर पूर्णतः क्षतिग्रस्त लाइन के बदलने के कारण से सरमथुरा उपखंड सहित अन्य स्थानों की पेयजल आपूर्ति बाधित रहेगी। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट।
हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।